हेलो दोस्तों, ऑडियो स्टोरीज के मेरे चैनल audio book hindi में एक बार फिर आप सबका स्वागत है। मैं हूं neelima और मैं लेकर आई हूं आपके लिए कुछ प्यार भरी खट्टी मीठी कहानियां। आज आप सुनेंगे एंटन चेखव की मशहूर कहानी अ निनकॉम्पूप हिंदी में। कुछ दिन पहले की बात है, मैंने अपने बच्चों की गवर्नेस जूलिया को अपने पढ़ने के कमरे में बुलाया और कहा, बैठो जूलिया, मैं तुम्हारी तनख्वाह का हिसाब करना चाहता हूँ। मेरे ख्याल से तुम्हें पैसों की ज़रूरत होगी और जितना मैं अब तक तुम्हें जान सका हूँ, मुझे लगता है तुम अपने आप तो कभी पैसे मांगोगी नहीं, इसलिए मैं खुद तुम्हें पैसे देना चाह रहा हूँ। तो बताओ, तुम्हारी तनख्वाह कितनी तय हुई थी? तीस रूबल महीना तय हुई थी ना? जी नहीं, चालीस रूबल महीना, जूलिया ने दबे स्वर में कहा। नहीं भाई, तीस हुई थी, मैंने डायरी में नोट कर रखा है। मैं बच्चों की गवर्नेस को हमेशा तीस रूबल महीना ही देता आया हूँ। अच्छा, तो तुम्हें हमारे यहाँ काम करते हुए कितने दिन हुए हैं? दो महीने ना? जी नहीं, दो महीने पाँच दिन। क्या कह रही हो, ठीक दो महीने हुए हैं। भाई मैंने डायरी में सब नोट कर रखा है। तो दो महीने के बनते हैं साठ रूबल, लेकिन साठ रूबल तभी बनेंगे जब महीने में एक भी नागा ना हुआ हो। तुमने इतवार को छुट्टी ली है, हर इतवार तुमने काम नहीं किया, कोल्या को सिर्फ घुमाने ले गई हो, और इसके अलावा तुमने तीन छुट्टियां और ली हैं। जूलिया का चेहरा पीला पड़ गया था। वो बार बार अपनी ड्रेस की सिकुड़नें दूर करने लगी। बोली एक शब्द भी नहीं। हाँ तो नौ इतवार और तीन छुट्टियां, यानी बारह दिन काम नहीं हुआ। मतलब ये कि तुम्हारे बारह रूबल कट गए। फिर कोल्या चार दिन बीमार रहा और तुमने सिर्फ तान्या को ही पढ़ाया। पिछले सप्ताह शायद तीन दिन हमारे दांतों में दर्द रहा था और मेरी बीवी ने दोपहर के बाद तुम्हें छुट्टी दे दी थी। तो इस तरह तुम्हारे कितने नागे हो गए? बारह और सात उन्नीस। तो तुम्हारा हिसाब कितना बन रहा है? इकतालीस रूबल, ठीक है ना? जूलिया की आंखों में आंसू छलछला आए। वो धीरे से खांसी, उसके बाद अपनी नाक पोंछी, लेकिन उसके मुंह से एक भी शब्द नहीं निकला। मैंने डायरी पर नजर डालते हुए फिर से कहा, हाँ एक बात तो मैं भूल ही गया। पहली जनवरी को तुमने चाय की प्लेट और प्याली तोड़ दी थी। प्याली का दाम तुम्हें पता भी है? मेरी किस्मत में तो हमेशा नुकसान उठाना ही लिखा है। चलो मैं उसके दो रूबल ही काटूंगा। तुम्हें अपने काम पर थोड़ा ठीक से ध्यान देना चाहिए। उस दिन तुमने ध्यान नहीं रखा और तुम्हारी नज़र बचाकर कोल्या पेड़ पर चढ़ गया। वहां उलझकर उसकी जैकेट फट गई। उसकी भरपाई कौन करेगा? तो दस रूबल उसके काट लेता हूँ। और तुम्हारी इसी लापरवाही के कारण हमारी नौकरानी ने तान्या के नए जूते चुरा लिए। अब देखो, तुम्हारा काम बच्चों की देखभाल करना है, इसी काम के तो तुम्हें पैसे मिलते हैं। तुम अपने काम में ढील दोगी तो पैसे तो काटने ही पड़ेंगे ना। मैं कोई गलत तो कर नहीं रहा हूं। तो जूतों के पांच रूबल और कट गए।
और हाँ, दस जनवरी को मैंने तुम्हें दस रूबल दिए थे। जी नहीं, आपने मुझे कुछ नहीं दिया, जूलिया ने दबी ज़ुबान से कहना चाहा। तो क्या मैं झूठ बोल रहा हूँ? मैं डायरी में हर चीज नोट कर लेता हूँ। यकीन ना हो तो दिखाऊं डायरी? जी नहीं, आप कह रहे हैं तो आपने दिए ही होंगे। दिए ही होंगे नहीं, दिए हैं, मैं कठोर स्वर में बोला। तो ठीक है, घटाओ सत्ताईस इकतालीस में से, बचे चौदह। क्यों, हिसाब ठीक है ना? उसकी आंखें आंसुओं से भर उठीं। उसके शरीर पर पसीना छलछला आया। आवाज कांपने लगी। वो धीरे से बोली, जी मुझे अभी तक एक ही बार कुछ पैसे मिले थे और वे भी आपकी पत्नी ने दिए थे, सिर्फ तीन रूबल, ज्यादा नहीं। अच्छा, मैंने आश्चर्य के स्वर में पूछा, और इतनी बड़ी बात तुमने मुझे बताई भी नहीं और ना ही तुम्हारी मालकिन ने मुझे बताया। देखो, अभी हो जाता ना अनर्थ। खैर, मैं इसे भी अपनी डायरी में नोट कर लेता हूँ। हाँ, तो चौदह में से तीन और घटा दो, तो इस तरह तुम्हारे बचते हैं ग्यारह रूबल। ये लो, ये रही तुम्हारी तनख्वाह, ग्यारह रूबल। देख लो, ठीक है ना? जूलिया ने कांपते हाथों से ग्यारह रूबल ले लिए और अपनी जेब टटोलकर किसी तरह उन्हें उसमें ठूंस लिया। फिर धीरे से विनीत स्वर में बोली, जी धन्यवाद। मैं गुस्से से आग बबूला होने लगा। कमरे में टहलते हुए मैंने बड़े ही क्रोधित स्वर में उससे कहा, किस बात का धन्यवाद? आपने मुझे पैसे दिए उसके लिए। अब मुझसे रहा नहीं गया। मैंने ऊंचे स्वर में लगभग चिल्लाते हुए कहा, तुम मुझे धन्यवाद दे रही हो, जबकि तुम अच्छी तरह जानती हो कि मैंने तुम्हें ठग लिया है, तुम्हें धोखा दिया है, तुम्हारे पैसे हड़प कर तुम्हारे साथ अन्याय किया है। इसके बावजूद तुम मुझे धन्यवाद दे रही हो। जी हाँ, इससे पहले मैंने जहां भी काम किया उन लोगों ने तो मुझे एक पैसा तक नहीं दिया। आप कम से कम कुछ तो दे रहे हैं। उसने मेरे क्रोध पर ठंडे पानी का छींटा मारते हुए कहा, उन लोगों ने तुम्हें एक पैसा भी नहीं दिया जूलिया। मुझे ये बात सुनकर जरा भी हैरानी नहीं हो रही है। फिर स्वर धीमा करके मैंने कहा, जूलिया, मुझे इस बात के लिए माफ कर देना कि मैंने तुम्हारे साथ ये छोटा सा क्रूर मजाक किया, लेकिन मैं तुम्हें सबक सिखाना चाहता था। देखो, मैं तुम्हारा एक पैसा भी नहीं काटूंगा। ये तुम्हारे अस्सी रूबल रखे हैं, मैं अभी तुम्हें देता हूं, लेकिन उससे पहले मैं तुमसे कुछ पूछना चाहता हूं। क्या ये जरूरी है कि इंसान भला कहलाए जाने के लिए इतना दब्बू और इतना बोदा बन जाए कि उसके साथ जो अन्याय हो रहा है उसका विरोध तक ना करे, चुपचाप सारी ज्यादतियां सहता जाए? नहीं जूलिया, ये अच्छी बात नहीं है। इस तरह खामोश रहने से काम नहीं चलेगा। अपने आप को बनाए रखने के लिए तुम्हें इस संसार से लड़ना होगा। मत भूलो कि इस दुनिया में अपनी बात कहे बिना कुछ नहीं मिलता।
जूलिया ने यह सब कुछ सुना और फिर चुपचाप चली गई। मैंने उसे जाते हुए देखा और सोचा, इस दुनिया में ताकत हाथ में होने पर कमज़ोर लोगों को डरा लेना कितना आसान है। दोस्तों, ये कहानी आपको कैसी लगी, इसके बारे में अपनी राय कमेंट बॉक्स में मेरे साथ शेयर करना ना भूलें। जल्दी ही एक और नई कहानी के साथ आपसे फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए अलविदा।